हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विशाल गुप्ता और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Logical Guptaji. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ageing method के बारे में। अब आप सोच रहे होंगे दोस्तों कि ageing method क्या होता है दोस्तों। तो ageing method Tally का एक बहुत ही अच्छा फीचर है दोस्तों, जिसके सहारे हम जान सकते हैं कि कौन सी पार्टी ने हमको कितने दिनों तक पेमेंट नहीं दिया है दोस्तों। इसके सहारे हम ये चीज जान सकते हैं। साथ ही साथ एक और फीचर है दोस्तों, ageing by due date, जिसके सहारे से हम जान सकते हैं कि हमने उसको, उस पार्टी को जो, जो Due Date दिया था उसके अंदर उसने पेमेंट किया है कि नहीं किया है। अगर उसके अंदर उसने पेमेंट नहीं किया है तो उस पर इंटरेस्ट या पेनल्टी हम चार्ज करेंगे। एग्जाम्पल के लिए दोस्तों, मान लीजिए आपकी एक कंपनी है और आपने किसी को माल बेचा और साथ माल बेचने के साथ ही साथ उसको टर्म्स दे दिया कि अगर आपने इसका पेमेंट तीस दिनों के अंदर कर दिया तो आपको कोई भी चार्जेस नहीं देना पड़ेगा, लेकिन अगर आपने तीस दिनों के बाद इसका पेमेंट किया तो आपको इसका पेनल्टी या इंटरेस्ट चार्ज देना पड़ेगा दोस्तों। तो ये चीज दोस्तों कंपनी निर्धारित करेगी कि उसको पेनल्टी या इंटरेस्ट देना है और उसका क्या टर्म्स पीरियड होगा पेमेंट का। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में डिटेल में हम ये चीज को समझ लेते हैं दोस्तों। तो चलते हैं वीडियो की तरफ और देख लेते हैं। Ageing method निकालने के दोस्तों हमारे पास दो तरीके हैं। सबसे पहला तरीका दोस्तों, हम बैलेंस शीट में जा सकते हैं। बैलेंस शीट में जाके ऑल्ट एफ वन प्रेस कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों sundry creditor का अगर निकालना है तो sundry creditor में जाएंगे और sundry debtors का निकालना है तो sundry debtors में हम जाएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम ageing method निकालेंगे। लेकिन दोस्तों दूसरा ऑप्शन है उसका शॉर्टकट की, जो कि है डी यानी कि डिस्प्ले मोर reports, एस यानी कि स्टेटमेंट्स ऑफ अकाउंट, ओ यानी कि outstanding, जी यानी कि ग्रुप। तो यहाँ पे नेम ऑफ ग्रुप आ गया दोस्तों। अब जिसका भी हमको ageing method निकालना है उस पर हम क्लिक करेंगे। मान लीजिए sundry debtors का हमको ageing method निकालना है तो इस पर हम इंटर करेंगे। अब दोस्तों इस पर इंटर करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन है चेंज व्यू। यहाँ पे ageing method भी एक ऑप्शन है, इस पर भी क्लिक करके हम कर सकते हैं, लेकिन नहीं दोस्तों, हम यहाँ पे आपको डिटेल में समझाएंगे। तो चेंज व्यू वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे, जिसका शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस एच। तो चेंज व्यू वाले ऑप्शन में हमने क्लिक किया। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन है लेजर वाइज बिल। तो लेजर वाइज बिल क्या होता है दोस्तों, तो लेजर आपका आ जाएगा, उसके नीचे उसका जितना भी बिल रहेगा आ जाएगा, उसके बाद दूसरा लेजर आएगा, उसके नीचे उसका जितना भी बिल रहेगा आ जाएगा, इसी तरह से चलेगा दोस्तों। उसके बाद दोस्तों बिल वाइज है दोस्तों। तो बिल वाइज क्या है दोस्तों कि आपका सारे लेजर का बिल आ जाएगा डेट वाइज, ठीक है। उसके बाद लेजर वाइज, तो लेजर वाइज पिछला है दोस्तों, ये लेजर वाइज है, ठीक है। तो मान लीजिए हम इसको चेंज व्यू में दोबारा से जाते हैं और लेजर वाइज बिल इसको कर देते हैं, ठीक है दोस्तों। आप देख सकते हैं यहाँ लेजर वाइज हो चुका है, गुप्ता एंड कंपनी का यहाँ पे सारा बिल जो है तीन चार पाँच सात आठ ये जो है बिल उसका आ चुका है यहाँ पे, ठीक है। तो दोस्तों इसमें मैंने बहुत छोटा सा डाटा रखा है ताकि मैं आपको अच्छे से समझा सकूं, कोई भी कंफ्यूजन ना क्रिएट हो, तो इसलिए मैं इसमें छोटा सा डाटा रखा हूं। अगर हैवी डाटा रहेगा तो बहुत गिजमिज हो जाएगा और समझने में बहुत परेशानी होगा दोस्तों।
ठीक है, उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑप्शन है ageing method बोल के, तो आप इस पे क्लिक करेंगे या इसका शॉर्टकट की यूज करेंगे F6। तो यहाँ पे आपने क्लिक किया, अब यहाँ पे ऑप्शन है ageing by bill date, तो अब इसको समझ लेते हैं। तो ageing by bill date में हम जब जाएंगे उसके बाद दोस्तों हमको यहाँ पे देना है जीरो से तीस, यानी जीरो से तीस दिन किस बिल का हो चुका है जिसका पेमेंट नहीं आया, तीस से साठ दिन किस बिल का हो चुका है जिसका पेमेंट नहीं आया। तो इस तरह से मैंने सेट करके रखा है दोस्तों, आप चाहें तो अपने हिसाब से इसको चेंज कर सकते हैं दोस्तों। तो मैंने यहाँ पे सेट किया, इसको एक्सेप्ट कर लेंगे। एक्सेप्ट करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे आ गया less than thirty days, thirty to sixty days जिसका पेमेंट नहीं आया, सिक्सटी टू नाइन्टी डेज कौन सा बिल है जिसका पेमेंट नहीं आया, नाइन्टी टू वन ट्वेंटी डेज जिसका पेमेंट नहीं आया है, और एक सौ बीस दिन से ज्यादा जिस बिल का हो गया जिसका पेमेंट नहीं आया वो इस साइड में आएगा। अब देख लीजिए दोस्तों आप यहाँ पे तीन लाख तीस हजार सात सौ पचास रुपए जो कि तीन नंबर बिल है, पच्चीस अप्रैल का बिल है, जिसका एक सौ बीस दिन से भी ज्यादा हो चुका है, जिसका पेमेंट अभी तक हमारे पास नहीं आया है। उसी तरह पांच लाख छियालीस हजार भी है, और साथ ही साथ नीचे आप देखिए साठ से नब्बे दिन हो गया इस बिल का पेमेंट नहीं आया, पांच लाख ग्यारह हजार आठ सौ पचहत्तर जो कि पांच नंबर का बिल है। ठीक है दोस्तों, उसके नीचे आप देख सकते हैं तीस से साठ दिन हो गया इस बिल का पेमेंट नहीं आया है। उसके नीचे आप देख सकते हैं अठारह अगस्त का ये बिल है दो लाख अट्ठासी हजार सात सौ पचास रुपए का, इसका भी पेमेंट नहीं आया है दोस्तों। तो इस तरह से दोस्तों आप ageing by bill date आप निकाल सकते हैं, यानी कि दोस्तों बिल डेट से कितना दिन हो गया उसका पेमेंट नहीं आया। अब दोस्तों हम समझ लेते हैं ageing by due date क्या होता है। तो ageing by due date करने के दोस्तों दो तरीके, एक पहला तरीका ये है दोस्तों कि हम किसी भी लेजर में उसका ड्यू डेट पहले से ही डाल देंगे कि हम जब भी एंट्री करेंगे बिल तो उसका ड्यू डेट आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, और दूसरा तरीका है दोस्तों कि पर्टिकुलर बिल पे हम ड्यू डेट डालेंगे कि इस बिल का पेमेंट आपको तीस दिन के अंदर करना होगा, नहीं तो आपका पेनल्टी या चार्जेस लगेगा। तो चलिए दोस्तों हमको आप, हम आपको दिखा देते हैं एक बार करके। तो स्केप करके गेटवे ऑफ टैली में आ जाएंगे। गेटवे ऑफ टैली में आने के बाद एक लेजर को अल्टर करेंगे, तो अल्टर वाले ऑप्शन में जाके गुप्ता एंड कंपनी नाम का लेजर खोलेंगे। उसके बाद इंटर करके यहाँ पे आएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑप्शन है डिफॉल्ट क्रेडिट पीरियड बोल के, डिफॉल्ट क्रेडिट पीरियड। तो यहीं पे वो हम अपना ड्यू डेट डालेंगे। तो जैसे मान लीजिए मेरा तीस दिन का ड्यू डेट है, तो तीस दिन हमने लिखा, उसके बाद कंट्रोल ए से यहाँ पे एक्सेप्ट कर दिया, तो ये लेजर में हमने डाल दिया। आप जब भी बिल एंट्री करेंगे तो तीस दिन का क्रेडिट पीरियड ऑटोमेटिक सेलेक्ट यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, तो एक बार मैं आपको एंट्री करके भी एक बार दिखाई देता हूँ। ठीक है, तो वाउचर में गए, गुप्ता एंड कंपनी सेलेक्ट किया एंट्री करने के लिए, Gupta and company control S accept किया। जल्दी जल्दी मैं कर रहा हूँ दोस्तों, इस पर ध्यान ना दें, आपको बस दिखाने के लिए कर रहा हूँ। फैब्रिक किया, यहाँ पे एक सौ क्वांटिटी लिया, जीएसटी नहीं डाल रहा हूँ दोस्तों, जल्दी जल्दी कर रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे न्यू रेफरेंस आप देख सकते हैं, यहाँ पे ड्यू डेट में तीस डे का क्रेडिट पीरियड अपने आप पकड़ लिया है दोस्तों, हमको डालना नहीं पड़ा। तो इस तरह से दोस्तों ये आप जब भी बिल एंट्री करेंगे तो यहाँ पे ड्यू डेट ऑटोमेटिक तीस दिन का आ जाएगा, क्योंकि हमने लेजर में ही उसको डाल के रखा हुआ है। इसी तरह से दोस्तों मेरा पिछला बिल है जिसमें हमने ड्यू डेट नहीं डाला है, तो उसमें एक बार पर्टिकुलर बिल में मैं करके दिखाऊंगा कि सिर्फ उस बिल पे ड्यू डेट डालूंगा और आपको दिखाऊंगा। तो चलिए स्किप करते हैं इसके एंट्री को, ये एंट्री को। अब उस लेजर को खोल लेते हैं। तो लेजर खोलने के लिए प्रेस करेंगे डी यानी कि डिस्प्ले मोर Reports, ए यानी कि अकाउंट्स बुक, एल यानी कि लेजर्स। तो गुप्ता एंड कंपनी का लेजर खोलते हैं। अब आप देखिए दोस्तों 18 अगस्त का ये बिल है, इसी को हम थोड़ा मॉडिफाई करते हैं। तो इसी में Due Date डालते हैं 30 दिन का। तो दो लाख अट्ठासी हजार का ये बिल है, इसको इंटर करके हम एकदम नीचे चले जाते हैं बिल रेफरेंस में, यहाँ पे, हाँ यहाँ पे आए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जब मैंने इंटर किया उसके बाद ये 30 दिन पकड़ लिया, इससे पहले तक नहीं था, ठीक है। तो इसको 30 दिन यहाँ पे आ गया ऑटोमेटिक, तो कंट्रोल ए से एक्सेप्ट करेंगे, दोबारा कंट्रोल ए से इस एंट्री को हम एक्सेप्ट कर लेंगे। अब दोबारा से दोस्तों हम सेम स्टेप फॉलो करेंगे Ageing by due date करने के लिए, जो हमने Ageing by Bill Date करने के लिए किया था। तो चलिए दोस्तों हम उस स्टेप को फॉलो करते हैं। तो वो स्टेप क्या था दोस्तों, उसका शॉर्टकट की था डी यानी डिस्प्ले मोर Reports, एस यानी कि स्टेटमेंट्स ऑफ अकाउंट, ओ यानी कि outstanding, जी यानी कि ग्रुप। अब ग्रुप में दोस्तों सन्ड्री डेटर में दिखा रहा था, sundry debtors में मैं जाता हूं। अब यहीं पे दोस्तों कंट्रोल एच प्रेस करना था चेंज व्यू करने के लिए, या इस पे क्लिक करना था। तो चेंज व्यू में हमने क्लिक किया, लेजर वाइज बिल हम कर लेंगे इसको। अब दोस्तों यहाँ पे ageing method में हम क्लिक करेंगे या एफ सिक्स प्रेस करेंगे शॉर्टकट की इसका। अब यहाँ पे हमने क्लिक किया। सबसे पहले Ageing by Bill Date मैं आपको एक बार करके दिखाता हूँ समझाने के लिए, ठीक है। कंट्रोल ए से एक्सेप्ट किया। अब आप यहाँ पे नोटिस करिएगा दोस्तों इस जगह पे, ठीक है, दो लाख अट्ठासी हजार सात सौ पचास जो कि तीस से साठ दिन हो गया इसका पेमेंट नहीं आया, ठीक है, साठ दिन तक हो गया इसका पेमेंट नहीं आया, तीस से साठ दिन के अंदर है इसका पेमेंट नहीं आया, दो लाख अट्ठासी हजार सात सौ पचास रुपए का, जो कि आठ नंबर बिल है, अठारह अगस्त का बिल है। आप देखिए ध्यान से देखिए, इस चीज को याद रखिएगा दोस्तों, अठारह अगस्त का बिल है, आठ नंबर बिल है, दो लाख अट्ठासी हजार सात सौ पचास इसका अमाउंट है, जो कि तीस से साठ दिन के अंदर में है, ठीक है। अब दोस्तों यहीं पे दोबारा से एफ सिक्स प्रेस करेंगे, उसके बाद Ageing by due date में जाएंगे, ठीक है, Ageing by due date में जाके यहाँ पे कंट्रोल ए से एक्सेप्ट कर देंगे, ठीक है। तो दोस्तों अब आप देख सकते हैं दो लाख अट्ठासी हजार सात सौ पचास रुपया जो कि तीस से साठ दिन में था, लेकिन अब वो लेस देन थर्टी डेज में आ गया। क्यों दोस्तों? क्योंकि थर्टी डेज इसका Due Date पीरियड है दोस्तों। तो Due Date पीरियड जो है इसको छूट है दोस्तों, उस डेट तक उसको छूट है, उस पर हम इंटरेस्ट या पेनल्टी चार्ज नहीं कर सकते, लेकिन उसका Due Date पार कर चुका है और वो अब तीस दिन के अंदर आ चुका है, यानी कि Due Date पार करके तीस दिन के अंदर है। तो इस पे जो कंपनी का हमारा निर्धारित होगा पेनल्टी चार्जेस वो लगाएंगे। उसी तरह से दोस्तों ये आप एंट्री देख सकते हैं, ये उसके Due Date पार करके तीस से साठ दिन हो गया, उसने अभी तक पेमेंट नहीं किया है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो समझ में आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और जितना हो सके वीडियो को शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें दोस्तों, क्योंकि हम इस तरह के वीडियो आगे भी इस चैनल पे लाने वाले हैं। तब तक के लिए चलता हूँ दोस्तों, अपना ख्याल रखें, अपने घर वालों का ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।